नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल में एक और नई वीडियो के साथ। अगर आप लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे AIIMS PATNA और इस इस वीडियो में हम लोग साइकेट्री डिपार्टमेंट के बारे में बात करेंगे। जो भी मानसिक बीमारी से रिलेटेड जो भी पेशेंट हैं, जैसे कि ओसीडी है, सिजोफ्रेनिया है या पागलपन जैसे भी जो कहते हैं कि पागल हो गया, इस तरह की अगर कोई बीमारी है, मेंटल डिसऑर्डर जिसे बोलते हैं, तो आप लोग AIIMS PATNA में आप लोग अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। मैं उसका चेक किया था, उसमें आराम से अपॉइंटमेंट आप लोगों को मिल जाएगी। और ऑलरेडी मैं इस चैनल में मैं मेंटल डिसऑर्डर से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ और निमहांस के बारे में भी मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। निमहांस में भी मेंटल डिसऑर्डर के लिए सबसे अच्छा हॉस्पिटल है और उसमें मैं करीब 40 से ऊपर वीडियो में <clears throat> बनाकर डाला हूँ। तो आप इस वीडियो में मैं AIIMS PATNA में स्पेशली AIIMS PATNA के लिए जो लोग दूर नहीं जा पा रहे हैं, बहुत इमरजेंसी है और <clears throat> लोकली हैं, पटना के ही हैं और आसपास के हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करें, तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे भी दिखा सकते हैं। और एम्स में तो कम खर्च में ही ट्रीटमेंट हो जाती है, मात्र ट्वेंटी रुपीज़ में ही आपका <clears throat> ट्रीटमेंट हो जाएगा। तो सबसे पहले आप जैसे गूगल में जाएंगे, ओ आर एस, ये O R S patient portal है, इस, इसके माध्यम से आप किसी भी अस्पताल में गवर्नमेंट एम्स, आप स्टेट वाइज आपको मैं भी दिखाता हूँ। आप ओ आर एस करेंगे, O R S patient portal, आप फिर इसे आप ओपन करेंगे। करने के बाद आप देखेंगे बुक अपॉइंटमेंट, आप इस पर जाएंगे, बुक अपॉइंटमेंट करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टेट वाइज भी है। आप अगर स्टेट वाइज में अगर बिहार जाएंगे तो बिहार या डायरेक्ट एम्स आपको सिर्फ देखना है तो एम्स में यहाँ AIIMS PATNA है। और स्टेट वाइज जाएंगे तो आप देख सकते हैं बिहार में जितने भी हॉस्पिटल हैं गवर्नमेंट, सारे उनका लिस्ट है। तो अब मैं यहाँ AIIMS PATNA बिहार में अपॉइंटमेंट में जाएंगे, ये न्यू अपॉइंटमेंट में जाएंगे, ये फॉलोअप अपॉइंटमेंट जो एक बार जा चुके हैं, जो दोबारा फिर से अपॉइंटमेंट लेंगे, फॉलोअप में करेंगे। न्यू अपॉइंटमेंट, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ये सारा डिपार्टमेंट AIIMS PATNA में है, ये सारा डिपार्टमेंट है। तो आपको मानसिक बीमारी के लिए जो भी मेंटल डिसऑर्डर है, डिप्रेशन है, बहुत टेंशन में रहते हैं, एंजाइटी है, खासकर स्टूडेंट लोग जो लोग कुछ समझ में नहीं आ रहा, बहुत अपने लाइफ से रिलेटेड टेंशन में है, जो भी मेंटल डिसऑर्डर है, मानसिक प्रॉब्लम है कुछ, तो आप लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साइकेट्री डिपार्टमेंट है। इस इस पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसमें आपको अवेलेबल हो जाएगी, आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट आराम से ले सकते हैं। जैसे कि मार्च में आपको उनतीस, तीस, इकतीस को मिल रहा है। फिर आप आगे करेंगे कैलेंडर में तो आप देख सकते हैं अप्रैल में, अप्रैल महीने में पूरा खाली है। आप कोई भी स्लॉट बुक कर आप अपॉइंटमेंट लेकर आप वहाँ पर ट्रीटमेंट अपना स्टार्ट कर सकते हैं। और आपको मैं अभी दिखा देता हूँ अपॉइंटमेंट किस तरह से लेना है। जैसे आपको तीन अप्रैल में लेना है तो आप इसे इसे क्लिक करेंगे, कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर देना पड़ेगा। जो भी आपका मोबाइल नंबर है आप देने के बाद ये क्लिक करेंगे I am not a robot. ये थोड़ा पजल है, इसमें देखिए मोटरसाइकिल है, तो जो भी बॉक्स में मोटरसाइकिल है उसमें आप क्लिक कर दें। जो भी बॉक्स में बाइक है उसे आप क्लिक कर दें। इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, वो गलत हो चुका है तो इसमें आप कर दें। ये है, ये ये भी गलत हो गया। कार अब जिसमें है, इसमें है कार, फिर देखते हैं एक बार करके, कार इसमें है, इसमें नहीं है, हो गया। तो इस तरह से एक दो बार में हो जाएगा। आप फिर गेट ओटीपी करेंगे। जो भी आप मोबाइल नंबर यहाँ पे आप अपना सबमिट किए हैं उस मोबाइल नंबर पे आपको मैसेज आएगी। देख, जैसे मेरे मोबाइल में आ चुकी है।
आपका ये अब यहाँ पे है रजिस्टर करना है, यहाँ पे आप रजिस्टर करेंगे। आप बिहार से हैं तो आप बिहार से, आपके पास अगर आयुष्मान भारत हेल्थ आईडी है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो। ये सब सबमिट करने के बाद ये फॉर्म है, यहाँ पे जो भी पेशेंट है अपना पूरा डिटेल से फिलअप करेंगे। और जो भी ये रेड कलर में जो मार्क है ये कंपलसरी है, आपको फिल फिल करना ही होगा। रेड कलर में जो भी है, यहाँ पे स्टार मार्क जो भी है रेड कलर में, ये आपको जैसे इसमें नहीं है तो आप कोई ज़रूरी नहीं नहीं भर सकते। ये भी इसमें भी नहीं है रेड कलर तो नहीं भर सकते, कोई बात नहीं। जो भी पेशेंट है जो भी वहाँ पर जाएंगे, आप ये पूरा फॉर्म फिलअप कर आप सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपको इसी जो नंबर आप दिए हैं उस पर आपको मैसेज मिलेगा, U H I D number मिलेगा हॉस्पिटल से, और उस यू उस U H I D number को लेकर जिस दिन का भी अपॉइंटमेंट है आपको सुबह में पहुंच जाना है अस्पताल में, एम्स में, और काउंटर में ही ट्वेंटी रुपीज़ आपको देना पड़ेगा और वहाँ से आपको ओ पी डी कार्ड मिलेगा, जो भी U H I D number है, और जो भी डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेंगे दवाई वगैरह उसमें आपको लिख कर देंगे। तो इस तरह से आप लोग अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और ये मैं ऑलरेडी मैं बहुत सारा वीडियो अपॉइंटमेंट से लेकर अपॉइंटमेंट से रिलेटेड मैं बना चुका हूँ, मगर फिर भी मैसेज आती है कि इस, इस विभाग के लिए किस तरह से अपॉइंटमेंट ले। जिन्हें पता है कोई बात नहीं, जिन्हें नहीं पता है आराम से आप लोग यहाँ पर ट्रीटमेंट आप लोग करा सकते हैं। और इस ऑलरेडी मैं ये इस वीडियो इस चैनल में मानसिक बीमारी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। पागलपन से रिलेटेड, सिजोफ्रेनिया, ओसीडी, ये सब मानसिक प्रॉब्लम है, और भी एंजाइटी, डिप्रेशन। और तो मैं सोचा कि जो लोग आसपास के हैं नहीं जा पा रहे हैं दूर, जैसे कि मैं निम्हांस के बारे में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ जो कि बेंगलोर में है, तो जो नहीं जा पा रहे हैं आसपास में, उनका काम नहीं हो पा रहा है, लोकल में दिखाकर थक चुके हैं, तो एक बार यहाँ पर भी AIIMS PATNA में भी अपॉइंटमेंट लेकर आप लोग ट्रीटमेंट करा सकते हैं। एक्चुअली गवर्नमेंट हॉस्पिटल, यहाँ खर्च कम होगी। आप लोग प्राइवेट वगैरह में अगर दिखाकर थक चुके हैं तो यहाँ पर भी आप लोग अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और आपको मैं दिखाया कि यहाँ पे अपॉइंटमेंट इजीली मिल जा रही है। कहीं आप दिमाग में पहले ही लगता है कि एम्स में किस तरह से होगा अपॉइंटमेंट, बहुत भीड़ होती है, तो आप ऑनलाइन के माध्यम से अपॉइंटमेंट आप इजीली ले सकते हैं, आपको कोई हिचक नहीं। अगर डायरेक्ट आप एम्स में भी ओपीडी में भी जाके ले सकते हैं, मगर वहाँ जाने से लोगों को लगता है कि मिलेगा या नहीं मिलेगा, लंबे लाइन में खड़ा होना होगा, ऐसा कोई बात नहीं है। आप जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस के अनुसार आप जाएं तो बहुत इजी हो जाएगी। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। अगर कुछ प्रॉब्लम हो, नहीं समझ में आ रहा तो कमेंट करेंगे, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, थैंक यू.